भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है। आज पूरी दुनिया में केवल वायु प्रदूषण से प्रतिवर्ष सत्तर लाख से अधिक लोग मौत के मुँह में समा जाते हैं। प्रकृति के साथ मनुष्य के ऊपर भी अब खतरे की घंटी बज चुकी है। विकास की दौड़ में हम प्रकृति का जतन करना भूल गए हैं। मनुष्य अन्न के बिना तीन महीने, पानी के बिना तीन सप्ताह जीवित रह सकता है, परंतु हवा के बिना दो मिनट भी नहीं। वही हवा जो जीवन देती है, आज जानलेवा हो गई है, जिसका समाधान है यज्ञ एवं वृक्षारोपण। वेद का उद्घोष है, अयम यज्ञो भुवनस्य नाभिः। यज्ञ पंचभूतात्मक देह से लेकर ब्रह्मांड तक में स्वास्थ्य एवं संतुलन को कायम करता है। वैज्ञानिक शोध दर्शाते हैं कि यज्ञाग्नि में उत्तम गुणवत्ता युक्त घृत, जड़ी बूटियाँ एवं समिधा आदि की मंत्रोच्चारण पूर्वक आहुति देने पर वो द्रव्य अत्यंत सूक्ष्म व आरोग्यवर्धक होकर हमें स्वास्थ्य एवं दीर्घायुष्य प्रदान करता है।
ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव। यद्भद्रं तन्न आसुव।
सर्वरक्षक प्रभु को प्रणाम करते हुए, नमन करते हुए, वंदन करते हुए और हम सभी लोगों को एक साथ ज्ञान से सिंचित करने वाले, अपने ज्ञान से हम सबको आलोकित करने वाले परम पूज्य श्रद्धेय स्वामी जी महाराज, परम पूज्य श्रद्धेय आचार्य श्री को कोटि कोटि सह नमन करते हुए और आज पूज्य स्वामी आनंद देव जी महाराज जो आज संपूर्ण महाराष्ट्रवासियों को उनका विशेष सानिध्य आपको प्राप्त हो रहा है, जो अपने ज्ञान, अपने तप से आप सब लोगों को आलोकित कर रहे हैं, उन पूज्य स्वामी आनंद देव जी महाराज को मैं प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ। और आइए, पिछले दो दिन से जो हम यज्ञ विज्ञान के बारे में, यज्ञ चिकित्सा के विषय में, यज्ञ कैसे करना है, यज्ञ करने से क्या-क्या क्रियाएँ होती हैं, कैसे लाभ होता है, आदि आदि विषयों के ऊपर हम कुछ जानने का प्रयास कर रहे थे। आज उसको थोड़ा और आगे बढ़ाते हुए आगे आप सभी साधक, योगी और अब तीन दिन से आप यज्ञ कर भी रहे हैं, सीख भी रहे हैं और संकल्प भी ले रहे हैं कि हम आगे प्रतिदिन करेंगे, अर्थात याज्ञिक बनेंगे। तो योगी, साधक, याज्ञिक आप सभी भाई बहनों के जो प्रश्न होंगे, चाहे वो क्रियाविधि से लेकर के हो या जो हमने विशेष रूप से यज्ञ विज्ञान से संबंधित बताए उसमें कुछ हैं, तो आदि जो भी प्रश्न है उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम आज यज्ञ करेंगे, हवन करेंगे, अग्निहोत्र करेंगे और आप सभी लोग मेरे साथ मिलकर के इस यज्ञ को अच्छे से संपन्न करेंगे, क्योंकि यह यज्ञ दिखने में, करने में बहुत छोटा और सामान्य है, लेकिन इस यज्ञ के लाभ और इस यज्ञ का प्रारूप या रूप हम प्राचीन वेद, शास्त्र, उपनिषद आदि हमारे ग्रंथों से हम देखें तो ये यज्ञ एक बहुत विराट और विशाल है जिसको हम सीख रहे हैं। यह भी हम सब लोगों के लिए एक बहुत गौरव की बात है कि हमें ऐसी देवीय कर्म, एक होता है मानुषी कर्म, यज्ञ को देवीय कर्म कहा है। इस देवीय कर्म को सीखने का, करने का हमें सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। ये हमारे सबके लिए एक गौरव का विषय है। तो आइए सभी लोग सीधा बैठते हुए हम सर्वप्रथम यज्ञ को करते हैं। और यज्ञ करने के लिए जैसे विधि के रूप में मैं प्रतिदिन बताता हूँ, आज आपका अंतिम दिन है क्योंकि आप फिर हर रोज अकेले करेंगे। और भी ज़्यादा आपको सहयोग या और विशेष आप जानना चाहेंगे तो वैदिक टीवी चैनल के ऊपर भी ये कार्यक्रम चलता है और उसके साथ-साथ अपने यूट्यूब चैनल पे स्वामी यज्ञदेव नाम से यूट्यूब चैनल है, तो उसके ऊपर भी यह विशेष रूप से अलग-अलग विषयों को लेकर के वीडियो रखे हैं, तो उसको भी देख करके हम और जान सकते हैं। लेकिन आज हम आपके सामने एक बार और प्रयास करेंगे कि यज्ञ की क्रियाविधि हम कैसे करें जिससे कि गलती, भूल या किसी भी प्रकार की आपको यज्ञ को करते समय अड़चन या समस्या ना आए, ऐसा प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले जो यजमान है, जो घृत की आहुति देता है, वो पूर्वाभिमुख होकर के बैठता है पश्चिम दिशा में। इससे अतिरिक्त जो अन्य लोग हैं वो अन्य दिशाओं में बैठते हैं। और जो पूर्वाभिमुख होकर के हम बैठे हैं, अर्थात पश्चिम दिशा में हम बैठे हैं पूर्वाभिमुख होकर के, अब इस स्थिति में आप बैठेंगे तो उसके बाद आपको जल सेंचन आदि क्रियाएँ, जो दिशाओं का ध्यान सामान्य रूप से ऑनलाइन कराने में सर्वाधिक ऑनलाइन क्या प्रत्यक्ष रूप से भी जब कराते हैं तब भी ज़्यादातर लोगों को यह जो दिशा निर्देश है कि इस दिशा में जल सिंचन करना है, इस दिशा में करना है, उससे वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सामान्य रूप से आप पूर्वाभिमुख होकर के अपने घर के अंदर, आज हम सब बहुत सारे लोग एक साथ अपने अपने घर में यज्ञ कर रहे हैं, तो हम पूर्वाभिमुख होकर के पश्चिम दिशा में बैठेंगे। फिर मैं जो दिशा निर्देश आपको बताऊंगा उसके अनुसार आप करेंगे तो बिल्कुल सही सही आपको समझ में भी आएगा और कर भी पाएंगे और सही हो जाएगा दिशा निर्देश वाला कार्य भी। तो आइए, यज्ञ करने के लिए पहले सीधा बैठते हुए, लंबा गहरा श्वास भरते हुए मंगलाचरण करते हैं, ओंकार का उच्चारण करते हुए। ओ तीन बार ओंकार का उच्चारण करके मंगलाचरण किया। मंगलाचरण के पश्चात अब हम आचमन करेंगे। जो आपके पास एक कटोरी में जल रखा हुआ है और एक अवशिष्ट जल डालने के लिए प्लेट रखी है, उसको पास में ले लेंगे। अब हम आचमन करेंगे, दाएं हाथ की अंजलि में जल ले लेंगे। दाएं हाथ की अंजलि में जल लेकर के अब हम आचमन करेंगे। ओम अमृतोपस्तरणमसे स्वाहा। इस जल का पान करते हैं बिना आवाज किए। दूसरी बार जल लेंगे दूसरे मंत्र से। ओम अमृतापिधानमसे स्वाहा। अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा, अमृतापिधानमसि स्वाहा। और तीसरा मंत्र, ओम सत्यम यशः श्रीर्मयि श्रीश्रयताम स्वाहा। तीन बार आचमन करके हस्त प्रक्षालन कर लेंगे और फिर बाएं हाथ की अंजलि में जल ले लेंगे।
आचमन के बाद अब हम अंग स्पर्श की क्रियाएँ संपन्न करेंगे। दाएँ हाथ की मध्यमा और अनामिका दो उंगलियों को जल में स्पर्श करते हुए, अब एक एक अंग का स्पर्श करते हुए हम इन इंद्रियों की शक्ति के लिए, पवित्रता के लिए हम प्रभु से कामना करेंगे। ओम वांग आस्यस्तु, ओम नसोर्मे प्राणोऽस्तु, ओम अक्ष्णोर्मे चक्षुरस्तु, ओम कर्णयोर्मे श्रोत्रमस्तु, ओम बाह्वोर्मे बलमस्तु, ओम ऊर्वोर्म ओजोऽस्तु, ओम अरिष्टानि मेंगानि तनुस्तन्वा में सह सन्तु। शरीर के सभी अंगों पर जल का छिड़काव कर देते हैं। अंतिम मंत्र से यह आचमन और अंग स्पर्श की जो क्रिया है, शुद्धिकरण पवित्रीकरण की जो प्रक्रिया है, वह हमने संपन्न कर ली। अब इसके बाद सीधा बैठते हुए ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का हम उच्चारण करेंगे। सभी लोग हाथ जोड़ते हुए सीधे बैठते हुए, यदि आप प्रतिदिन यज्ञ करते हैं, प्रतिदिन आपके पास इतना समय नहीं या ये मंत्र नहीं आता है, तो एक बार गायत्री मंत्र का ही अर्थ भावनापूर्वक उच्चारण करते हुए ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना करते हुए आप सीधा दीप प्रज्वलन करके यज्ञ को आगे संपन्न कर सकते हैं। लेकिन आज आप सभी लोग मेरे साथ मिल करके हाथ जोड़ते हुए जो पत्रक आपको भेजा है, जो देख पाते हैं, तो वो उसको पढ़ते हुए भी मंत्रों का उच्चारण करें और अन्यथा जो उच्चारण मैं कर रहा हूं मेरे साथ साथ उच्चारण करने का आप प्रयास करेंगे। अथ ईश्वरस्तुति प्रार्थनोपासना। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। ॐ हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत् सदाद्धार पृथिवीं द्यामुते मां कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ य आत्मदा बलदायस्य विश्व उपासते प्रशिषं यस्य देवाः यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ यः प्राणतो निमिषतो महित्वैक इद्राजा जगतो बभूव य ईशे अस्य द्विपदश्चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ ये नद्योरुग्रा पृथिवी च दृढा येन स्वस्तभितं येन नाकः। यो अन्तरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ प्रजा आपतेन त्वदेतान्यन्यो विश्वा आजातानि परिता बभूव। ॐ यत्का आमास्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयं स्यामपतयोरयीणाम्। ॐ स नो बन्धुर्जनिता स विधाता धामानि वेद भुवनानि विश्वा। यत्र देवा अमृतमानशानास्तृतीये धामन्नध्येरयन्त। ॐ अग्नेनय सुपथाराये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान्। युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नम उक्तिं विधेम। इतेश्वरस्तुते प्रार्थनोपासना। इस प्रकार से ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का उच्चारण करके अब हम दीप प्रज्वलन करते हुए आगे बढ़ते। पहले एक प्लेट के अंदर हवन सामग्री, जो रोग विशेष के लिए हम हवन करते हैं, तो जो मेरे सामने रखी रोग विशेष वाली जो हवन सामग्री है और सामान्य रूप से हवन करते हैं, तो जैसे मैंने कल बताया था पुष्टिकारक, सुगंधित, रोग निवारक आदि द्रव्यों से जो देव पूजा हवन सामग्री है उसका प्रयोग करते हुए, और एक गुग्गुल आदि औषधियाँ जो बाद में अंगारों के ऊपर डाल करके हम धुनी करते हैं, जिससे सुगंधित और रोग निवारक और विशेष वायुमंडल का निर्माण होता है, तो वो द्रव्य भी हमने रखे। कावडंग स्टिक है ये मेरे पास, गाय के गोबर की समिधाओं से लेकर आम, पीपल, बरगद, गुलर, पलास आदि की समिधाएं रख लेते हैं, आचमन और जल सिंचन के लिए कलश आदि। और ये जो दीपक है उसके अंदर बाती लगा करके थोड़ी सी मात्रा में गाय का घी रख लेते हैं। अब हम दीप प्रज्वलन करते हुए इस यज्ञ को आगे बढ़ाएंगे और उससे पहले वेदी को आप सभी लोग सजा ले। वेदी के अंदर पहले जैसे मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, आप देख रहे हैं, छोटी छोटे पहले टुकड़े डाल दिए हैं। मैं गाय के गोबर से कर रहा हूँ तो छोटे छोटे उसके टुकड़े, अन्यथा आप लकड़ी से कर रहे हैं तो उसके भी छोटे छोटे टुकड़े डाल दीजिए। उसके बाद ये एक रुई की बाती या रुई थोड़ी सी मात्रा में डाल दिया। उसके बाद थोड़ा सा घृत लेकर के घृत उसके ऊपर सिंचित कर दीजिए, हल्का सा वो छोटे छोटे टुकड़े और जो समिधाएं हैं उसके ऊपर, जिससे अच्छे से अग्नि प्रदीप्त हो जाएगी। और उसके बीच में उसके ऊपर एक कपूर की टिकिया लेकर के उसको दबाएंगे तो पाउडर हो जाएगा, उसको थोड़ा सा उसके ऊपर डाल दीजिए। तो इतना करने से जल्दी से प्रदीप्त हो जाएगी अग्नि। कपूर थोड़ा सा लगा दीजिए और एक बीच में उसके ऊपर लो के ऊपर रखने के लिए एक समिधा में और घी लगा करके आप साइड में ही अपने पास एक रख ले और वेदी के हिसाब से जो अन्य समिधाएं हैं उसको काट करके पहले से ही तैयार करके रख ले। बे दो आड़ी समिधाएं रखी, उसके बाद दो खड़ी समिधाएं रखेंगे इस प्रकार से। और उसके बाद जब हम अग्निदान कर देंगे उसके बाद उसके बीच में इस प्रकार तो वो लो सीधी समिधा को लगेगी और धीरे से वो सीधी ही आग पकड़ करके वो समिधा अच्छे से प्रदीप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से थोड़ा वेदी को पहले तैयार कर ले। अब तीन महाव्याहृतियों का उच्चारण करते हुए हम दीप प्रज्वलन करेंगे। आइए सभी लोग मेरे साथ उच्चारण करते हुए दीप प्रज्वलन करेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः। दीप प्रज्वलन करेंगे। दीप प्रज्वलन करने के बाद जो हमारे पास श्रू रखा है उसके अंदर एक कपूर की टिकिया ले लीजिए और उस कपूर की टिकिया को इस दीपक के माध्यम से प्रदीप्त करते हुए अगले मंत्र के माध्यम से हम अग्न्याधान करेंगे, अर्थात वेदी के मध्य में अग्नि को आध, अग्नि का आधान, अग्नि को रखेंगे। ओम उद्बुद्ध स्वाग्ने प्रतिजागृहे त्वमिष्टा पूर्ते सगं सृजेथा मयञ्च अस्मिन् सदस्थे अद्युत्तरस्मिन् विश्वे देवा यजमानश्च सीदत। ॐ भूर्भुवस्वर्द्योरिव भूम्ना पृथिवीव वरिम्णा तस्या आस्ते पृथिवी देव यजनी पृष्ठे अग्निमन्नादमन्नाद्याया दधे। वेद मंत्र का उच्चारण करते हुए वेदी के मध्य में कपूर को रखते हैं और उसके बाद अगले मंत्र के माध्यम से ओम उद्बुद्ध स्वाग्ने प्रतिजागृहे त्वमिष्टा पूर्ते सगं सृजेथा मयञ्च अस्मिन् सदस्थे अद्युत्तरस्मिन् विश्वे देवा यजमानश्च सीदत। और अब समिधाओं का आधान करेंगे। चार अंगुल की वेदी के मुताबिक समिधा जो हमने काट के रखी है उसमें उसको गाय के घृत से सिंचित करते हुए अब हम मंत्रों का उच्चारण करते हुए इन आहु समिधाओं का आधान करेंगे। घृत से सिंचित समिधा को दो हाथों से इसे पकड़ते हुए ओम अयंत इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। फिर दूसरी समिधा ले लेंगे, उसको भी घृत से सिंचित करते हुए मंत्रोच्चारण पूर्वक हम समिधाधान करेंगे। दूसरी समिधा का दो मंत्रों के माध्यम से। ओम समिधाग्निं दुवस्यत घृतैर्बोधयतातिथिं आस्मिन् हव्या जुहोतन सुत्सविद्धाय शोचिषे घृतं तीव्रं जुहोतन अग्नये जातवेदसे स्वाहा।
जातवेदसे इदन्न मम। इसके बाद तीसरी संविधा ले लेंगे, एक मंत्र के माध्यम से उसको भी घृत से सिंचित करेंगे इस प्रकार से। और गाय का घृत जमा हुआ ना हो, पिघला हुआ हम प्रयोग करते हैं यज्ञ के लिए। जब भी हम यज्ञ करते हैं तो उसको पहले तपा लेते हैं, गर्म कर लेते हैं गाय के घृत को। ओम तन्त्वा समिद्भिरङ्गिरो घृतेन वर्धयामसि बृहच्छुचाय विष्ठ्य स्वाहा इदमग्नयेऽङ्गिरसे इदन्न मम। यह संविधाओं का हमने आधान कर दिया। अब पंचघृत आहुति प्रदान करके इस अग्नि को और विशेष रूप से हम प्रदीप्त करेंगे। ओम अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसे नान्नाद्येन समेधय स्वाहा आ इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसे नान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसे नान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसे नान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। यह सामान्य रूप से पांच आहुति दी जाती है। कई बार समिधादान अच्छे से नहीं हुआ, सीलन वाली समिधाएं हैं, गीली समिधाएं हैं, या कुछ कारणवश अग्नि अच्छे से प्रदीप्त नहीं हुई है, तो उस समय एक या दो मंत्र इसी मंत्र का उच्चारण करते हुए एक दो आहुति और भी हम दे सकते हैं, जिससे अग्नि अच्छे से प्रदीप्त हो जाए। ये एक अग्नि को प्रदीप्त करने की पद्धति प्रक्रिया है। जो हम जल सिंचन करेंगे वहां से मुख्य अग्निहोत्र देव यज्ञ जिसको हम कहते हैं वो प्रधानतया शुरू होता है। ये अग्नि को प्रदीप्त करने की प्रक्रिया एक पद्धति है। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसे नान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम।
यह घृत आहुतियाँ प्रदान करने के बाद अब हम जल सिंचन करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया कि दिशा निर्देशन में लोग आगे पीछे करते, तो उसको हमें सुव्यवस्थित करना है। तो मैंने कहा था कि जो घृत की आहुति देते हैं वो पूर्वाभिमुख होकर के पश्चिम दिशा में बैठेंगे। तो अब आप पश्चिम दिशा में बैठे हैं, तो अब आप अपनी दाएँ हाथ की अंजलि में जल लेकर के प्रथम मंत्र से पूर्व दिशा की, पूर्व दिशा पर हम जल सिंचन करेंगे। ओम अदितेनुमन्यस्व। अब पश्चिम दिशा में, जिस दिशा में आप बैठे हैं, ओम अनुमतेनुमन्यस्व। अब उत्तर दिशा में, ओम सरस्वत्यनुमन्यस्व। अब ईशान कोण पे जहां पे हमने दीपक रखा है, उस ईशान कोण से शुरुआत करते हुए वेदी के चारों परिक्रमा क्रम से चारों दिशाओं में वेदी के जल सिंचन करते हुए वापस हम दीपक तक आएंगे और वहां पे ही हम कलश को छोड़ देंगे अगले मंत्र के माध्यम से। ओम देव सवितः प्रसुव यज्ञं प्रसुव यज्ञपतिं भगाय दिव्यो गंधर्वः केतपुः केतं नः पुनातु वाचस्पतिर्वाचन्नः स्वदतु। दीपक से शुरू करते हैं, अर्थात ईशान कोण से और परिक्रमा क्रम से वेदी के चारों दिशाओं में जल सिंचन करके ईशान कोण पर ही दीपक के पास में कलश को छोड़ देते हैं। यह जल सिंचन की प्रक्रिया संपन्न हुई। अब हम विशेष पहले चार आघारा वाज्य भाग आहुति प्रदान करेंगे। वेदी के मध्य में जो प्रदीप्त संविधाओं में जो उत्तर भाग में प्रदीप्त संविधा है उसके ऊपर धारा बनाते हुए हम आहुति प्रदान करेंगे इस उत्तर दिशा में से। फिर उसके बाद दक्षिण दिशा में स्थित संविधा के ऊपर हम धारा बनाते हुए पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए आहुति देंगे। ऐसे दो आहुति और उसके बाद वेदी के मध्य में दो आहुति हम प्रदान करेंगे, आघारा वाज्य भाग आहुति। ओम अग्नये स्वाहा इदमग्नये इदन्न मम। ओम सोमाय स्वाहा।
यज्ञ अस्थमा से लेकर कैंसर जैसे जानलेवा रोगों से बचाने के साथ ही तनाव, अनिद्रा व अवसाद आदि मानसिक रोगों को दूर कर शांति व सौमनस्य प्रदान करता है। यज्ञ से विषैली गैसों में भारी मात्रा में कमी आती है व जानलेवा बैक्टीरिया, वायरस, फंगस आदि नष्ट होते हैं एवं रेडिएशन को भी कम करता है।
यज्ञ भूमि की उर्वरा शक्ति एवं फ़सलों में एक्टिव कंपाउंड को बढ़ाता है तथा रोगों की रोकथाम भी करता है। यज्ञ कृषि से उत्पन्न अन्न, फल आदि उत्तम पोषक तत्वों से युक्त एवं स्वादिष्ट होते हैं। यज्ञ उत्तम वर्षा करने वाला तथा जलाशयों का शोधन करने वाला होता है। यज्ञ जड़ एवं चेतन दोनों में सात्विकता का संचार करता है। यज्ञ जहाँ भौतिक ऐश्वर्य एवं पुण्यों को प्रदान करता है, वहीं आध्यात्मिक जीवन में मानवीय चेतना का उत्कर्ष करके अतिमानस चेतना की ओर अग्रसर करता है।